हेलो दोस्तों, दिख रहे हैं चैनल Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के मई जून में होने वाले ऑफलाइन एग्जाम को लेकर जो है टेंटेटिव डेट शीट जो है रिलीज कर दिया गया है। चाहे वो डीयू के रेगुलर कॉलेज के छात्रों का हो, एनसीबीएफ के छात्रों का या फिर स्कूल ऑफ प्लानिंग के छात्रों का हो, लेकिन इस डेट शीट में जो है कई तरह के दिक्कत है। जैसे एक दिन में जो है दो दो सब्जेक्ट का एग्जाम शो हो रहा है, साथ में जो है कई सेमेस्टर का और कई सब्जेक्ट का जो है डेट शीट शो ही नहीं हो रहा है। साथ में जो है टाइमिंग में भी जो है इसमें दिक्कत है। जैसे सुबह नौ बजे से एग्जाम स्टार्ट हो रहा है तो शाम के छः बजे तक दिखा रहा है। तो आज हम इसी के ऊपर में चर्चा करने वाले हैं। बाकी अगर आप चैनल पे नए हो, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके All का बटन दबा लीजिएगा ताकि डीयू से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पे आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, डीयू के रेगुलर कॉलेज के छात्रों का, एनसीबीएफ के छात्रों का और साथ में स्कूल ऑफ लर्निंग के छात्रों का जो है फोर्थ सेमेस्टर, सिक्स सेमेस्टर और जिन छात्रों ने जो है एग्जाम नहीं दिया था, चाहे वो सेकेंड सेमेस्टर का हो, थर्ड सेमेस्टर का या फिर जो है एसओएल और एनसीवेब का जो है जो एनुअल मोड के छात्र हैं, चाहे वो सेकेंड ईयर के छात्र हो या फिर जो है थर्ड ईयर के छात्र हो या फिर जो छात्र रिपीट कर रहे हैं या फिर जो है इंप्रूवमेंट देना चाहते हैं, तो उसी को लेकर जो है डेट शीट जारी कर दिया गया था। लेकिन इस डेट शीट को लेकर बहुत सारे छात्र जो है कंफ्यूज हैं, क्योंकि इसमें कई तरह के जो है डेट शीट में जो है गलती है, कई तरह के जो है एक दिन में जो है दो दो सब्जेक्ट का एग्जाम दिखा रहा है। तो इसी को लेकर बार बार छात्र जो है हमसे कमेंट करके पूछ रहे थे कि आखिर जो है ऐसा कैसे होगा कि हम जो है एक ही दिन में जो है दो दो एग्जाम कैसे देंगे। साथ में जो है टाइमिंग में भी जो है दिखाया हुआ है कि ये सुबह नौ बजे से एग्जाम जो स्टार्ट हो रहा है तो उसका जो है शाम के छः बजे तक जो है एग्जाम चल रहा है। तो आखिर जो है ये कैसे होगा, कितने घंटे का एग्जाम होगा। तो दोस्तों, मैं आपको साफ साफ पहले तो एक बात क्लियर कर दूं कि ये जो डेट शीट है ये जो है टेंटेटिव डेट शीट है, यानी कि टेंटेटिव डेट शीट का मतलब यही होता है कि ये जो है कंफर्म डेट शीट नहीं है, लेकिन इस तारीख से यानी कि जैसे 11 मई से जो है दिया हुआ है कि एग्जाम स्टार्ट हो रहा है सिक्स सेमेस्टर का, तो आपका जो एग्जाम है ये जो है लगभग इसी तारीख के आसपास से जो है स्टार्ट होगा। लेकिन इस डेट शीट में जो है पूरा चेंजिंग होता है, चाहे वो एक दो दिन आगे पीछे का हो या फिर जो है एक दो दिन बाद का हो, लेकिन इस डेट शीट में जो है पूरी तरीके से जो है चेंजिंग होता है। जैसे कई सब्जेक्ट का दिया हुआ है कि एक ही दिन में जो है दो दो सब्जेक्ट का एग्जाम दिया हुआ है, तो ऐसा कभी भी जो है नहीं होता है कि डीयू जो है किसी भी छात्रों का जो है, चाहे वो रेगुलर का हो, एनसी वेब का हो या फिर एसओएल का हो, किसी भी छात्रों का जो है एक दिन में दो एग्जाम जो है देने के लिए नहीं कहता है। और जब आपका एडमिट कार्ड रिलीज किया जाएगा तो उसमें जो है सभी सब्जेक्ट का जो है अलग-अलग आपको डिटेल में समझाया जाएगा कि कौन से दिन में आपका कौन सा एग्जाम लिया जाएगा और कौन से टाइमिंग में। ऐसा कभी भी नहीं होगा कि एक दिन में जो है आपका दो एग्जाम लिया जाएगा। तो इस डेट शीट को लेकर जो है आपको कोई कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। जब ओरिजिनल डेट शीट एक तो रिलीज़ किया जाएगा, जो कि उम्मीद किया जा रहा है कि अगले महीने यानी कि अप्रैल लास्ट तक जो है रिलीज कर दिया जाएगा, और उसमें आपको जो है फिर पता चल जाएगा कि कब कब जो है आपका एग्जाम होगा। लेकिन उसमें भी बहुत सारे छात्र जो है कंफ्यूज में चले जाते हैं, कंफ्यूजन में कि एक ही दिन में जो है दो दो सब्जेक्ट का जो है उन्हें एक ही दिन दिख रहा है डेट शीट, तो उसमें भी जो है आपको कंफ्यूज होने वाली बात नहीं होगी। जब आपका एडमिट कार्ड रिलीज किया जाएगा तो उसमें आपका जो है सभी सब्जेक्ट का जो है अलग-अलग डेट जो है आपका शो कर दिया जाएगा और टाइमिंग भी।
फिर जो है पता चल जाएगा कि आपका कौन से दिन में जो है कौन से सब्जेक्ट का एग्जाम है। खासकर मैं एसओएल की बात करूँ तो एसओएल के डेट शीट में जो है कई तरह की दिक्कत है। जैसे सुबह जो एग्जाम स्टार्ट हो रहा है नौ बजे, वो जो है शाम के छः बजे तक जो है चल रहा है। तो ऐसे में जो है मैं आपको बता दूं कि इतने घंटे का तो नहीं होने वाला है आपका एग्जाम जो है वो तीन ही घंटे का होता है। अगर ऑनलाइन एग्जाम होता है तो ये जो है चार घंटे का लिया जाता है, लेकिन ये ऑफलाइन आपका एग्जाम होगा मई जून में तो ये जो है सिर्फ तीन ही घंटे का होगा। यानी कि आपका नौ बजे से स्टार्ट है तो नौ से जो है ग्यारह, बारह और एक बजे तक ये जो है आपका एग्जाम होगा। बाकी तीन बजे स्टार्ट है तो तीन से लेके जो है चार, पाँच, छः बजे तक ये जो है एग्जाम होगा। तो इसमें कोई भी जो है कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है, तीन ही घंटे का आपका जो है एग्जाम होता है। बाकी जो है जिन छात्रों का डेट शीट इसमें जो है टेंटेटिव डेट शीट में जो है डेट शीट नहीं शो हो रहा है, चाहे वो सिक्स सेमेस्टर का हो, फोर्थ सेमेस्टर का हो या फिर जो है सेकेंड सेमेस्टर का ही क्यों ना हो, तो उम्मीद किया जा रहा है कि आपका जो है जो ओरिजिनल डेट शीट रिलीज़ किया जाएगा, confirm date sheet, final date sheet, तो उसमें जो है आपका सभी सब्जेक्ट और सभी सेमेस्टर का जो है शो हो जाएगा। तो उसमें जो है आप देख सकते हो। अभी जो है आपके पास में जो है लगभग तीन से चार महीने हैं, तो आपको जो है डेट शीट पे जो है ध्यान नहीं देना है, आपको जो है एग्जाम की तैयारी करना है। खासकर जो एसओएल के छात्र हैं, क्योंकि ना तो इनका जो है अभी तक एडमिशन स्टार्ट हुआ है, ना ही जो है इन्हें स्टडी मटेरियल प्रिंटेड मिला है और ना ही इनका जो है ऑफलाइन क्लासेज हो रहा है सिक्स सेमेस्टर के छात्रों का खासकर बोले, और जिनका हो भी रहा है उनका जो है ठीक से सभी छात्र जो है वहाँ पे अपनी क्लासेज जो है नहीं ले पा रहे हैं। तो ऐसे में जो है आपको जो है अच्छे से अभी से तैयारी स्टार्ट कर देना है, ताकि आपको जो है जब एग्जाम लिया जाएगा तो उसमें आप जो है अच्छे से जो है प्रिपेयर कर पाओगे और अच्छे से अपना एग्जाम जो है दे पाओगे। बाकी डेट शीट को लेके जो है अभी वेट करें, उम्मीद किया जा रहा है कि अगले महीने लास्ट तक यानी कि अप्रैल लास्ट तक जो है ओरिजिनल डेट शीट जो है रिलीज कर दिया जाएगा और सभी का जो है अलग-अलग रिलीज कर दिया जाएगा। फिर जो है आपको जो है पता चल जाएगा कि कौन से दिन में कौन सा एग्जाम है और किस समय में जो है आपका एग्जाम है। तब तक जो है इंतजार करें। जब भी और भी कोई कंफ्यूजन है या फिर कोई सवाल है तो डायरेक्ट आप हमें Instagram पे फॉलो करके भी जो है पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही, शुक्रिया, धन्यवाद।